Hello student, most welcome to all of you. जय हिंद सभी साथियों को, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel Dev competition classes में। तो आज हम यहाँ पर आपके SSC CGL, CHSL या सीपीओ, जो भी अगर आप किसी एसएससी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो यहाँ पर हम प्रैक्टिस सेशन लेकर आए हैं, जहाँ पर हम आपके एग्ज़ाम में आए हुए जो क्वेश्चन है reasoning के वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जितने भी लोग, जो भी लोग एसएससी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसा कि आप सभी को पता भी होगा कि एसएससी की ढेर सारी जो है वैकेंसीज जो आई हुई हैं, तो जो लोग एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो लोग वो लोग यहाँ पर हमसे जुड़ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम आपको प्रीवियस ईयर में आपके आए हुए जो भी क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट यहाँ पर लेकर आएंगे। ठीक है, और जो है इसके बाद हम टॉपिक वाइज क्लासेस भी चलाएंगे आपकी। और अगर आप हमारी reasoning की टॉपिक वाइज क्लासेस देखना चाहते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। आ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारी क्लासेस का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से आप उन क्लासेस को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सभी लोग जल्दी से लाइव जो है जुड़ जाइए। Alka Singh, Ankur, hello, good evening भैया। हाँ, तो यहाँ पर हम जो है आपके आज जो है आपका एसएससी सीपीओ का जो एग्जाम हुआ था 2023 में, तो उनके जो क्वेश्चन है यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, ढेर सारे अलग अलग टाइप के क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पर साथ ही साथ हम उन बेसिक अप्रोच और ट्रिक्स को भी देखेंगे जिनसे हम एग्जाम में क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकें। ठीक है, और कोशिश करिएगा आप लोग जो है लाइव सेशन में जुड़ने की। ठीक है, डेली आठ बजे से जो है आपका लाइव सेशन चलेगा। यहाँ पर हम आपको reasoning की जो टॉपिक वाइज क्लासेस हैं वो भी करवाते हैं। ठीक है, और साथ में आपके ये प्रैक्टिस सेशन भी जो है वो भी चलते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो जो लोग पहली बार हमारी क्लास देख रहे हैं वो लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर जो है ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। रानी राजपूत, गुड इवनिंग। ठीक है, तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और आप सभी लोग जो है पेन और पेपर लेकर जरूर बैठिएगा और खुद से जो है क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश जरूर करिएगा। ठीक है, और आंसर को साथ साथ कमेंट भी करिएगा। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, वहां पर भी आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपका कोई डाउट है तो। ठीक है, तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये क्लास किन लोगों के लिए है जो SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं या फिर CHSL की तैयारी कर रहे हैं या MTS या सीपीओ। ठीक है, टेन प्लस टू, ये जितने भी एग्जाम है इन सारे जो है एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन जो है हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है हमारा, जो कि आपका एक लेटर कोडिंग का है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को जो है सॉल्व करते हैं और साथ साथ आप लोग भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारी बेसिक अप्रोच क्या होती है, ये हमारा एक नंबर कोडिंग का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए लिखा गया है गेम को लिखा गया है आठ चार दो छः, मस्ट को लिखा गया है सात आठ पाँच तीन। तो हमें यहाँ पर देखिए बताना है एम की कोडिंग क्या होगी। सॉरी, यहाँ पर ऑप्शन देखिए जो है वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, ठीक है। तो ऑप्शन ये हटा दीजिएगा यहाँ पर। यहाँ पर मत आप ऑप्शन लिख लीजिए सात सात हो गया, तीन, पाँच और आठ, ठीक है। ये ऑप्शन आपके हो गए। अब यहाँ पर देखिए अगर हम देखें यहाँ पर ये हमारा नंबर कोडिंग का दूसरा टाइप है, जहाँ पर हर लेटर से एक नया नंबर बनता है। तो अगर यहाँ पर हम इनकी प्लेस वैल्यू लिख के ये कोई नंबर बनाना चाहें तो देखिए ये नंबर प्लेस वैल्यू से मिलकर नहीं बनेगा। ये जो क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन है, यानी कि जिस लेटर के नीचे जो नंबर लिखा होता है वही उसका कोड बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें देखें तो गेम को लिखा गया है जी ए एम ई, ठीक है, जी ए एम ई, इसको लिखा गया है आठ चार दो छः, आठ चार दो छः। और मस्ट को लिखा गया है एम यू एस टी, इसको लिखा गया है सात आठ पाँच तीन, सात आठ पाँच तीन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है हमारा, वैसे तो कॉमन कोडिंग का हम बोल सकते हैं, रानी राजपूत, सुनील कुमार गुड इवनिंग, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर हम देखिए इसको कॉमन कोडिंग क्वेश्चन बोल सकते हैं, लेकिन ये कॉमन कोडिंग का है नहीं क्वेश्चन। हालांकि ये जो है आपका ये मिक्स कोडिंग का क्वेश्चन है, जो चाइनीज कोडिंग जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, मिक्स कोडिंग का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या होता है, जितने लेटर कॉमन होते हैं उनके कोड भी क्या होते हैं, कॉमन होते हैं। कभी-कभी हमें इधर जो है लेफ्ट साइड में कुछ वर्ड मिलते हैं और इधर राइट साइड में उनके जो है कोड मिलते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए दोनों में एम जो है हमें कॉमन दिख रहा है, यहाँ पर सिर्फ एम दिख रहा है और एम का जो कोड होगा दोनों में वो भी हमारा कॉमन ही होगा। तो यहाँ पर दोनों में हमें नंबर दिख रहा है कौन सा, आठ। इसका मतलब जो एम का कोड हो गया वो हमारा कौन सा हो गया, आठ नंबर हो गया, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका आपका राइट है, ठीक है। तो ये हमारा जो है एक मिक्स कोडिंग का ही क्वेश्चन था, ठीक है। और ये आपका सीपीओ SSC CPO जो है दस तीन दस दो हज़ार तेईस को शिफ्ट फर्स्ट में जो है पूछा गया था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एक लेटर एनालॉजी का, और आप सभी को पता होगा कि इस लेटर एनालॉजी के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। लेटर के लेटर की प्लेस वैल्यू लिख के, क्योंकि लेटर की प्लेस वैल्यू से हमें जो लॉजिक है वो जल्दी समझ आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम इसकी प्लेस वैल्यू लिखें, या इसको आप जो है ऊपर नीचे भी लिख सकते हो इस तरीके से। जैसे यहाँ पर हम डायरेक्ट जो है प्लेस वैल्यू लिखेंगे, फिर से जो है लेटर नहीं लिखेंगे, जिससे हमारा टाइम जो है बच जाए। तो टी की प्लेस वैल्यू है बीस, ठीक है, ई का पाँच, एम का तेरह, पी का सोलह, एल का बारह और ई का पाँच, ठीक है। अब इसको लिखा गया एस सी जे, यानी कि उन्नीस, सी होता है तीन, जे दस, और एल बारह, जी सात, वाई पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए जब हम कोडिंग डिकोडिंग का अपना क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो वहां पर सबसे पहले हम देखते हैं कि कोई सीधा सीधा जो है प्लस माइनस का लॉजिक तो नहीं चल रहा है, जिसको हम सीधा क्रम या फिर फॉरवर्ड जो है पैटर्न बोलते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए 20 से 19 अगर हमें बनाना है तो यहाँ पर हमें माइनस वन करना पड़ेगा। फिर 5 से अगर 3 बनाना है तो यहाँ पर हमें माइनस दो करना पड़ेगा। 13 से 10 बनाना है माइनस तीन करना पड़ेगा। 16 से 12 माइनस चार करना पड़ेगा। 12 से 7 माइनस पाँच और 5 से देखिए 25। अब 5 से 25 देखिए प्लस 20 भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर सभी में माइनस हो रहा है तो इसको भी हम माइनस ही करेंगे। और 5 को देखिए हम बोल सकते हैं 31, क्योंकि जो पांचवा लेटर होता है वही हमारा इकतीसवां लेटर भी होता है। तो अगर 31 से हमें 25 बनाना है तो यहाँ पर माइनस छः करना होगा। यानी यहाँ पर जो है सीधा सीधा चल रहा है, फॉरवर्ड पैटर्न चल रहा है और सभी में minus one, minus two, minus three इस तरीके से जो है नंबर बढ़ते जा रहे हैं। तो यहाँ पर भी दूसरे वाले में भी चर्च को भी इसी तरह से कोड किया गया होगा। अब यहाँ पर देखिए हमें मास्को के कोडिंग बतानी है तो हम क्या करेंगे, सीधे जो है ऑप्शन की जो है हेल्प लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ एम जो है तेरह नंबर पर आता है और इसमें हमें माइनस वन करना है तो यहाँ पर बारह आएगा यानी कि एल। तो देखिए एल हमारा सभी में है। अब हमें अगर जल्दी आंसर देना है तो देखिए यहाँ पर हम जो लास्ट लेटर है उसको चेक कर लें, क्योंकि ऑप्शन में जो है लास्ट लेटर अलग अलग हैं। तो देखिए यहाँ पर लेटर मास्क्यू में है कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, इसका मतलब छः में ई में हम माइनस छः करेंगे, ठीक है। और अभी हमने क्या किया था, ई जो है इकतीस लेटर माना था, इकतीस में जब हम छः माइनस करेंगे तो यहाँ पच्चीस बचेगा, यानी कि वाई हमारा लास्ट में होगा। अब देखिए यहाँ पर सिर्फ वाई जो है एक ही ऑप्शन में हमारा ऑप्शन नंबर फोर, तो यहाँ पर हमें पूरा क्वेश्चन चेक करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से आपको एग्जाम में भी करना है, जिससे आपका वहां पर टाइम जो है वो बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब हमें पूरा क्वेश्चन चेक करने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका, ये भी आपका एक लेटर कोडिंग का है। C O R C O U R T code को लिखा गया है O C R T R, जज को लिखा गया है J U D G E U J A E G, ठीक है। अच्छा देखते हैं यहाँ पर क्या कोडिंग जो है चल रही है। तो कोड C O U R T इसको लिखा गया है O C R O C R T R, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम फिर से प्लेस वैल्यू लिखें, देखिए यहाँ पर आप सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि कहीं पोजीशन बेस्ड पैटर्न का कुछ क्वेश्चन तो नहीं है। पोजीशन का मतलब होता है जो लेटर ऊपर लिखे हैं वही लेटर कहीं नीचे तो नहीं लिखे गए। तो अब यहाँ पर देखें तो ऊपर देखिए सी ओ था, नीचे भी हमें सी ओ दिख रहा है, बस इसको उल्टा कर दिया गया है ओ सी, ठीक है। इसी तरीके से देखिए आपको आर टी भी ऊपर दिख रहा है और नीचे भी आर टी दिख रहा है, लेकिन इसको भी उल्टा लिख दिया गया है टी आर।
तो हो सकता है ये पोजीशन बेस्ड पैटर्न का क्वेश्चन हो। तो अब यू को देखिए आर लिखा गया है, यानी यू होता है हमारा 21 नंबर पर और आर होता है 18 नंबर पर। तो क्या यहाँ पर बीच वाले जो लेटर है उसमें माइनस तीन किया गया है, तो इसको हम क्रॉस चेक करेंगे किसमें, जज में, ठीक है, J U D G J U D G E, तो इसको हम लिखा गया है U J A U J A E G E G. हाँ देखिए पहले जो जे यू था इसको भी इन्होंने उल्टा कर दिया यू जे, और जी ई जो लास्ट में था इसको भी उन्होंने उल्टा कर दिया ई जी, और बीच वाला जो लेटर था डी इसमें इन्होंने माइनस तीन कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये लॉजिक था। अब हम इस क्वेश्चन को सीधे जो है डायरेक्ट ऑप्शन से करेंगे। तो हम देखते हैं कि कौन सा लेटर हम चेक करें जिससे हमारा आंसर जो है वो जल्दी आ जाए। तो देखिए जरा चारों ऑप्शन में जो दूसरा लेटर है शुरुआत से वो सभी में अलग अलग है, डी ओ ई ओ, मतलब दो में ओ है, बाकी दो में डी और ई है। तो बीच वाला लेटर दूसरा जो है देखते हैं ऑर्डर में आर। तो अब देखिए ओ आर जो था ये हमारा उल्टा हो जाएगा आर ओ, आर ओ, यानी सेकंड नंबर पर आएगा हमारा ओ। तो यहां से हमारा पहला ऑप्शन हट गया और तीसरा ऑप्शन हट गया। अब यहां पर देखिए हम जो है बीच वाला लेटर चेक कर लेंगे, है ना। तो बीच में डी है और डी में हम माइनस तीन करेंगे तो डी माइनस तीन हो जाएगा एक, यानी कि ए। तो ये आर ओ ए हो जाएगा। अब आर ओ ए हमारा किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर दो में। तो यहां से हमारा ऑप्शन नंबर दो जो है वो आपका राइट हो गया, ठीक है। हाँ, तो जो लोग लाइव हैं वो लोग आंसर देने की जरूर कोशिश करें, ठीक है। और भैया क्लास को जो है लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर आप पहली बार जो है हमारी क्लास यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो हमारा अगला question, question number six, sorry question number five, जो कि हमारा एक एम्बेडेड ऑफ फिगर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि ये जो आकृति है ये, ये हमारी आकृति किस वाले फिगर में जो है छिपी हुई है, ठीक है। तो इसको देखें तो किस वाले फिगर में ये छिपी हुई है आकृति आपको दिख रही है। देखिए इसको हम रोटेट नहीं कर सकते, घुमा नहीं सकते, तो ये आकृति कभी भी पहले वाले में नहीं दिखेगी और ये आकृति कभी भी दूसरे वाले में क्या दिख सकती है, नहीं, दूसरे वाले में नहीं दिखेगी, ट्रायंगल नहीं दिख रहा है यहाँ पर। तीसरे में देखते हैं, देखिए दूसरे, दूसरे में भी ये नहीं दिखेगी आकृति क्योंकि यहाँ पर भी नीचे ट्रायंगल नहीं है। चौथा ऑप्शन हमारा सही होगा, यहाँ पर ये जो आकृति है वो यहाँ पर छिपी हुई है, ये वाली, ये हमारा हाफ सर्कल हो गया आधा, और उसके बाद ये जो है हमारा ट्रायंगल बन गया है, ठीक है। इस तरीके से ये ट्रायंगल बन गया है। तो ये आकृति हमें जो है यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका आपका वो राइट होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, और ये हमारा एक लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। तो यहाँ भी देखिए हम कैसे सॉल्व करते हैं, लेटर की प्लेस वैल्यू से सॉल्व करते हैं इसको। तो ई की प्लेस वैल्यू पाँच होती है, एल एफ की छः होती है, जी की सात होती है, आई नौ। अब देखिए यहाँ पर पहला पहला लेटर जो है वो प्लस वन हो रहा है सभी में, पाँच प्लस एक छः, छः प्लस एक सात, तो सात प्लस एक आठ हो जाएगा, यानी कि पहला लेटर यहाँ पर आएगा एच। ठीक है, अब देखिए एच से हमारे तीन ऑप्शन हैं, तो अब देखिए हम जल्दी अगर हमें आंसर देना है तो सीधे हम लास्ट वाला लेटर चेक करेंगे। बी है, एफ है, जे है, ठीक है, अलग अलग है तीनों में, तो लास्ट लेटर देख लेते हैं क्या चल रहा है यहाँ पर। ये है वी बाईस नंबर, आर अठारह नंबर, एन चौदह नंबर और यहाँ पर एफ है छह नंबर। तो देखिए बाईस से अठारह हुआ यानी माइनस का चार हुआ, अठारह से चौदह हुआ फिर माइनस का चार हुआ, तो चौदह में माइनस चार करेंगे तो यहाँ पर आपका माइनस चार करेंगे तो आएगा दस, और दस नंबर पर लेटर हमारा जे आता है, यानी एच पहला लेटर होगा और लास्ट लेटर होगा जे। तो हमारा ये ऑप्शन सिर्फ तीन नंबर में दिख रहा है, तो हमारा तीन नंबर जो है ऑप्शन वो राइट हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम सीधे ऑप्शन से है जो है क्वेश्चन जल्दी सॉल्व कर लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा एक क्लासिफिकेशन ऑफ जो है लेटर का क्वेश्चन है, यानी कुछ हमारे सामने लेटर दिए गए हैं और यहाँ पर हमें बताना है कि इनमें से कौन सा एक अलग है। ठीक है, विषम को छांटना है। तो यहाँ भी हम क्या करते हैं, यहाँ भी हम सीधे डायरेक्ट प्लेस वैल्यू लिखते हैं इनकी, जिससे हमें लॉजिक जल्दी समझ आ जाए। तो W तेईस नंबर पर होता है, V बाईस नंबर पर होता है, T बीस नंबर पर होता है और D चार नंबर पर होता है। अब यहाँ देखिए आखिर क्या लॉजिक चल रहा है। देखिए तेईस से बाईस बना माइनस का एक, बाईस से बीस बना माइनस का चार, ठीक है, और बीस से चार बना, तो बीस से चार देखिए कैसे बन सकता है, कोई लॉजिक है क्या इसका बनने का? अगर हम माइनस सोलह करेंगे तो यहाँ सभी में माइनस सोलह होना चाहिए। अब देखिए जे दस नंबर, आई नौ नंबर, जी सात नंबर और क्यू सत्रह नंबर। अब यहाँ देखते हैं दस से नौ माइनस का एक, नौ से सात माइनस का दो हो रहा है यहाँ पर, फिर उसके बाद सात से सत्रह प्लस का दस, ठीक है, प्लस का दस, जबकि उसमें हुआ था माइनस का सोलह। तो ये कोई लॉजिक तो समझ नहीं आ रहा है, हालांकि नीचे भी चेक कर लेते हैं एक बार। तो ये है उन्नीस, अठारह, पी सोलह और आठ। देखिए उन्नीस से अठारह माइनस का एक होगा, अठारह से सोलह माइनस का दो होगा और सोलह से आठ माइनस का आठ होगा। अब जरा देखिए यहाँ पर किसी में कोई लॉजिक हमारा समान नहीं चल रहा है, जबकि तीन ऐसे होंगे जिसमें समान लॉजिक होगा, एक अलग होगा। तो जरा यहाँ पर देखिए आपको अपोजिट लेटर पता होंगे। देखिए W और D ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। इसी तरह J Q jungle queen, J और Q एक दूसरे के अपोजिट है। लास्ट वाले में S और H एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है। और सबसे नीचे वाले में K का अपोजिट क्या होता है, P होता है। यानी पहला लेटर का अपोजिट जो है वो लास्ट लेटर हो गया है। अब बीच वाले में देखिए क्या हो रहा है, बारह, बारह से चौदह माइनस का दो हो रहा है, ठीक है। यहाँ है अठारह, अठारह से सोलह हुआ, यहाँ भी माइनस का दो हुआ। और तीसरे वाले में क्या हो रहा है, नौ, नौ से सात, तो यहाँ भी आपका माइनस का दो ही हुआ है। और बाईस से बीस यहाँ भी माइनस का दो हुआ है। इसका मतलब अब हम देखते हैं कि पहले जो प्लस माइनस हो रहा था वो कितना हो रहा था। तो देखिए दस से नौ हो रहा था तो माइनस का एक हो रहा था, ठीक है। और नौ से सात यहाँ तो माइनस का दो हो रहा है।
इसी तरह तेईस से बाईस बनाएंगे माइनस का एक और बाईस से बीस बनाएंगे माइनस का दो, तो दोनों में एक जैसा ही लॉजिक है, ठीक है। और अब यहाँ पर नीचे देखते हैं उन्नीस से बना है अठारह, यानी माइनस का एक हुआ है, माइनस का एक, और अठारह से बना सोलह, माइनस का दो। यहाँ बना है बारह, सॉरी ग्यारह से बारह, ग्यारह से बारह के ग्यारह एल बारह। अब यहाँ देखिए यहाँ पर हो रहा है प्लस का एक, जबकि सभी में माइनस एक हो रहा था, इसमें हो रहा है प्लस एक, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा वही यहाँ पर जो है वो हमारा अलग हो जाएगा, ठीक है। रूबी देवी, गुड इंफॉर्मेशन। हम्म, चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट जो है हमारा एक सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, जो कि एक रो वाला क्वेश्चन है पंक्ति का, जिसमें सात व्यक्ति बैठे हैं A B C D E F और जी, और इन सभी का मुख कहाँ है, उत्तर की तरफ है। तो अब इसकी जो है अरेंजमेंट हम बनाते हैं। देखिए जब अब ये समझ लीजिए कि जब उत्तर की तरफ व्यक्ति बैठते हैं तो इनका बायां दायां किधर होता है, जब व्यक्ति उत्तर की तरफ देखते हैं तो इनका बायां और दायां वो हमारे अनुसार होता है, ठीक है। ये इसका लेफ्ट हो गया बायां और ये इसका राइट होगा। अब हमें ये देखना है कि अरेंजमेंट की शुरुआत हम कहाँ से करें, तो हमेशा ध्यान रखिएगा उस पॉइंट से अरेंजमेंट की शुरुआत करिएगा जहां से हमारी पॉसिबिलिटी ना बन रही हो, संभावना एक्चुअल में मतलब जहां से वैल्यू बन रही हो वहीं से हम शुरुआत करेंगे। देखिए कहा गया डी के बाईं ओर केवल एक व्यक्ति बैठा है, तो क्या यहां से हम शुरुआत कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। जो डी है, ये डी है, इसके बाईं ओर यानी कि लेफ्ट साइड में कौन बैठा है, एक व्यक्ति सिर्फ बैठा है, तो यहां पर एक व्यक्ति हो गया ये। अब इसके बाद देखिए कहा गया ए डी का निकटतम पड़ोसी है। अब यहां पर जो है कंडीशन बन सकती है दो। देखिए ए जो है डी का निकटतम पड़ोसी है, तो यहां पर ए हो सकता है यहां पर बैठा हो, ठीक है, या ये भी कंडीशन हो सकती है कि ये जो है डी बैठा है यहाँ पर और इसके पड़ोस में यहाँ पर ए बैठ जाए, तो दो जो है संभावना इसकी बन सकती है। तो यहाँ पर हम दोनों ही संभावनाएं बना लेते हैं। अब इसके बाद देखिए कहा गया एफ और डी के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, तो एफ और डी के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, इसका मतलब एफ कहाँ बैठेगा, दाईं तरफ बैठेगा। तो इसके बीच दो व्यक्ति बैठे हैं, एक और दो, यहाँ पर हो जाएगा एफ, ठीक है। ये पहली पोजीशन पहले वाले में हमने बना लिया। दूसरे वाले में अगर एफ और डी के बीच दो व्यक्ति बैठाने हैं, एक दो, तो एफ यहाँ पर बैठ जाएगा, क्योंकि एफ कभी अब बाईं तरफ तो जा नहीं सकता, क्योंकि बाईं तरफ सिर्फ एक ही व्यक्ति था इसके। आगे देखिए कहा गया सी और जी के बीच केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं। अच्छा देखिए यहाँ पर सी और जी अभी नहीं आया है, तो इसको हम थोड़ी देर के लिए होल्ड पे रखेंगे, छोड़ देंगे। आगे कह रहा है बी जी का निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है, तो ये भी अभी हमारा पॉइंट नहीं आया है, तो इसको भी हम छोड़ देंगे। कह रहा है ई और ए के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। देखिए यहाँ पर हमें मिल गया ए, क्योंकि हम बैठा चुके हैं, तो अब हम यहाँ पर ई को बनाएंगे।
कह रहा ई और ए के बीच केवल दो व्यक्ति हैं, तो पहले वाले में अगर देखिए हम ई और ए के बीच दो व्यक्ति बैठाएं तो अगर ए यहाँ है तो ई कभी भी बाईं तरफ नहीं जा सकता, ई कहाँ होगा, यहाँ पर, तो ई और ए के बीच दो व्यक्ति हो जाएंगे। अब दूसरे वाले में ई यहाँ पर बैठेगा, तभी जो है इनके बीच दो व्यक्ति होंगे। अब जो है देखिए यहाँ पर जो हमने स्टेटमेंट छोड़ा था, क्या अब हम उसको बना सकते हैं? बी जी का निकटतम पड़ोसी बैठा है, सी और जी के बीच केवल तीन व्यक्ति हैं। अच्छा आगे देखिए पंक्ति के अंतिम दाएं छोर पर कौन बैठा है, ये हमसे पूछा गया। देखिए यहाँ पर टोटल व्यक्ति थे कितने, सात थे ना। अब पहले वाले में एक दो तीन चार पाँच छह व्यक्ति आ चुके हैं और दूसरे वाले में एक दो तीन चार छह, यहाँ भी हमारे छह व्यक्ति आ चुके हैं। तो अब हम बनाते हैं एफ और डी के बीच केवल दो व्यक्ति हैं, तो ये तो हम बना चुके थे। सी और जी के बीच केवल तीन व्यक्ति हैं। अच्छा देखिए पहले वाले में अगर सी और जी को हम बनाते हैं तो कहाँ पर हम बना सकते हैं, देखिए सी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, और जी यहाँ पर हो जाएगा। एक मिनट, सी और जी के बीच तीन व्यक्ति हैं। हाँ देखिए अगर यहाँ पर हम देखिए जो भी व्यक्ति बैठेगा आप दाईं तरफ बैठेगा, यहाँ पर बाईं तरफ तो जा नहीं सकता, तो सी और जी के बीच तीन व्यक्ति हमें बैठाना है। अब देखिए पहली वाली पोजीशन में हमारे तीन व्यक्ति सी और जी के बीच नहीं आ सकते, क्योंकि यहाँ पर अगर सी जी को यहाँ बैठाते हैं हम तब भी इनके बीच दो ही आएंगे, और सी जी को अगर जी को किनारे बैठाते हैं बाईं तरफ तब भी दो ही व्यक्ति आएंगे। इसका मतलब पहली जो पहली जो संभावना हमने बनाई वो हमारी हो गई गलत। अब यहाँ पर, यहाँ सॉरी नीचे वाले में पांच ही व्यक्ति थे, तो यहाँ पर सात व्यक्ति टोटल है, तो दो जो है व्यक्ति दाईं तरफ ही बैठेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या हम सी और जी के बीच तीन व्यक्ति बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। देखिए जी को अगर हम यहाँ पर बनाते हैं तो एक दो तीन, सी आ जाएगा यहाँ पर, लेकिन जरूरी नहीं है। देखिए सी की जगह यहाँ पर जी आ सकता है और सी यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। पहली संभावना तो गलत हो गई, अब दूसरे में भी दो संभावनाएं बन रही हैं। अब आगे देखिए कहा गया था बी जी का निकटतम पड़ोसी नहीं है। अब यहाँ पर देखिए अगर हम जी को सबसे लास्ट में दाईं तरफ बैठाते हैं तो यहाँ पर हमें बी पक्का, तो बी तो पक्का यही बैठेगा। अब जब बी यहाँ बैठेगा तो कभी भी जी जो है इसके इसके पड़ोस में नहीं बैठेगा, इसका मतलब जी यहाँ कभी नहीं बैठेगा। तो यहाँ पर कौन बैठेगा, यहाँ पर बैठेगा सी, ठीक है, यहाँ पर बैठ गया सी और सी यहाँ बैठ गया, तो अब हमें पता चल गया जी कहाँ बैठेगा, यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारी अरेंजमेंट जो है वो अब कंप्लीट हो गई है। अब हमसे क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, पंक्ति के अंतिम दाएं छोर पर कौन बैठा है। तो दायां छोर हमारा कौन सा है, ये वाला, यानी कौन बैठा है यहाँ पर, सी बैठा है। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका वो आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर एट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि हमारा एक सिलॉक का क्वेश्चन है, ठीक है। कहा गया है सभी फूल पेड़ हैं, सभी फूल पेड़ हैं। अब देखिए सबसे पहले इसको हम वेन डायग्राम से समझा देते हैं, क्योंकि वेन डायग्राम से ज्यादातर लोग पढ़े हुए होंगे, हमें पता है। तो सभी फूल पेड़ है, देखिए ये सभी फूल हो गए, सभी फूल किसके अंदर आ जाएंगे, पेड़ के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कहा गया है सभी पत्ते फूल हैं। अच्छा सभी पत्ते फूल हैं, यानी सभी पत्ते किसके अंदर आ जाएंगे, फूल के अंदर, ये अंदर हैं पत्ते, ठीक है। थोड़ा सा इसको बड़ा बनाते हैं, शायद आप लोगों को ना दिख रहा हो।
देखिए सभी फूल क्या हैं, सभी फूल किसके अंदर हैं, पेड़ के अंदर, ये हैं पेड़, ठीक है। और नीचे कहा गया सभी पत्ते फूल हैं, तो सभी पत्ते किसके अंदर आ जाएंगे, फूल के अंदर। अब पहला निष्कर्ष हमसे कह रहा है सभी पेड़ फूल है। देखिए सभी पेड़ क्या है, फूल। तो हम देखिए जब भी बाहर से अंदर की तरफ पढ़ते हैं तो सिर्फ हम कुछ बोलते हैं, हम कभी भी सभी नहीं बोल सकते। तो इसका मतलब पहला हमारा गलत हो गया, क्योंकि हम सिर्फ बोल सकते हैं कुछ पेड़ फूल हैं। दूसरा कह रहा है सभी पत्ते पेड़ हैं। अब देखिए पत्ते पेड़ यानी हम अंदर से बाहर की तरफ तो जा रहे हैं, तो अंदर किससे जब बाहर की तरफ जाते हैं तो हम कुछ भी बोल सकते हैं और सभी भी बोल सकते हैं, दोनों चीजें बोल सकते हैं। यानी दूसरा निष्कर्ष जो है हमारा वो सही है, ठीक है। तो ये तो हमारा वेन डायग्राम से हो गया। अब इसी को हम 150 से सॉल्व करते हैं। कैसे, देखिए सभी का मतलब 100 वैल्यू है और ये पॉजिटिव है तो पेड़ की वैल्यू है कितनी, 50। यहाँ सभी लिखा है पत्ते तो इसकी वैल्यू 100 हो जाएगी, पॉजिटिव में ये भी 50 हो जाएगा। तो अगर आप 150 से नहीं पढ़े तो इसकी हमारी क्लास पढ़ी हुई है सिलॉग की, वहां से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पहला निष्कर्ष यहाँ पर क्या था, पहला निष्कर्ष था हमारा पेड़ और फूल के बीच। तो पेड़ और फूल देखिए हमारा पहले वाले में ही एक साथ है, इसका मतलब पहले वाले से ही निकलेगा। अब यहाँ पर सभी लिख दिया पेड़, इसका मतलब पेड़ की वैल्यू बनानी थी इन्होंने 100, जबकि ऊपर कितनी थी पेड़ की वैल्यू 50, तो 50 को हम 100 कभी नहीं बना सकते, इसलिए पहला हमारा गलत हो गया। नीचे था सभी पत्ते पेड़ हैं, यानी सभी वैल्यू 100 हो जाएगी, पेड़ की वैल्यू 50। अब देखिए पत्ते और पेड़ कहाँ से निकलेगा, तो पत्ते और पेड़ हमारा दोनों से निकलेगा जोड़ के। जोड़ने की कंडीशन देखिए दोनों में फूल फूल कॉमन है और कम से कम किसी एक फूल की वैल्यू 100 होनी चाहिए, तभी जो है स्टेटमेंट जुड़ सकते हैं। तो फूल फूल डायरेक्ट यहाँ पर जुड़ जाएंगे। तो यहाँ से देखिए हम सभी पत्ते पेड़ हैं हम डायरेक्ट बोल सकते हैं, यानी दूसरा यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हमारा तीसरा सही हो जाएगा, ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर 8। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। तो ये एक हमारा डाइस का क्वेश्चन है जिसमें एक ही पासे की हमें तीन स्थितियां दी गई हैं और हमसे पूछा है कि एक फलक दर्शाने वाले के विपरीत फलक पर कौन सा नंबर आएगा। तो जब मोर देन टू डाइस का क्वेश्चन आता है तो वहां पर हम क्या करते हैं, या तो वन कॉमन ट्रिक का यूज करते हैं या फिर टू कॉमन ट्रिक का यूज करते हैं। देखिए एक हमें कहाँ दिख रहा है, पहले वाले में दिख रहा है, ठीक है, और इसके साथ दिख रहा है छह पांच। तो कहीं भी अगर छह पांच एक साथ हमें दिख जाता दूसरे वाले, दूसरे पासे में, तो हम वहां पर टू कॉमन ट्रिक लगा देते, लेकिन यहाँ छह पांच नहीं दिख रहा है तो अब हमारे सामने मजबूरी है वन कॉमन ट्रिक ही लगाते हैं, ठीक है। तो पहले में देखिए सब दोनों में वन वन कॉमन हो गया। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम जाते हैं। तो पहले में क्लॉकवाइज घूमेंगे तो आएगा एक पाँच छः, एक पाँच और छः, और दूसरे में आए सॉरी यहाँ पर टू कॉमन ट्रिक लग गई हमारी, ठीक है, जबकि हमें लगाना है वन कॉमन ट्रिक। अच्छा अगर हम हाँ पहले और तीसरे में देखिए वन कॉमन ट्रिक हम लगा सकते हैं, ठीक है, वन वन कॉमन मिल गया। अब दूसरे में वन टू फोर आएगा तो वन के नीचे वन लिखेंगे, टू और फोर, ठीक है। अब यहाँ पर एक का विपरीत देखिए जो यहाँ पर हमें नहीं दिख रहा होगा वही एक का विपरीत होगा, यानी यहाँ पर तीन जो है हमें नहीं दिख रहा है वो एक का विपरीत हो गया, यानी एक का विपरीत हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक यानी तीन, ठीक है।
तो यहाँ पर हमने वन कॉमन ट्रिक का जो है वो यूज किया है। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ, ठीक है। आ, ये आपका एक मिरर इमेज का क्वेश्चन है। आपके सामने एक जो है आकृति बनी हुई है और यहाँ पर एम एन रेखा पर एक जो है दर्पण रखा गया है। तो हमें देखना है ये आकृति दर्पण में किस तरीके से दिखेगी। देखिए हमें पता है कि दर्पण में क्या होता है, बाएं दाएं चेंज होते हैं, पास वाली फिगर पास दिखती है, दूर वाली दूर। तो यहाँ पर ये जो सर्किल है, अब देखिए यहाँ पर ये जो सी टाइप बना है जो पी के सामने, ये हमें पास दिख रहा है, तो यानी पी पे हमें पास दिखेगा यहाँ से, लेकिन ये उल्टा हो जाएगा। देखिए उल्टा हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि सी जो पी है वो अपनी जगह भी चेंज करेगा, है ना, अपनी जगह तो रोटेट ही होगा। तो ये जो है हमें उल्टा दिखेगा यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। अब ऐसा देखिए हमें पी कहाँ दिख रहा है। देखिए पहले ऑप्शन में पी सीधा है तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता, आ, सी में भी सही है, डी में भी और बी में भी। अब देखिए ये जो सी टाइप से बनी है ये हमें पहले दिखेगी यहाँ पर इस तरीके से। ये भी हमारा देखिए बी छोड़ के सभी में है, दोनों में है, सी और डी में। अब यहाँ पर देखिए छः, अब कौन सा हम देखते हैं यहाँ पर, हाँ देखिए यहाँ पर डी देख लीजिए, डी हमारा दूर है तो ये दूर दिखेगा और इस वाले में डी उल्टा है तो ये डी हमें सीधा दिखेगा। अब डी देखिए सीधा दोनों में है, ठीक है। आ, सेवन देखते हैं, देखिए सेवन भी हमारा अपोजिट हो जाएगा। अच्छा अब सीधे ऑप्शन देख ले यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो सकता है। देखिए छः, छः जो है आपका ये अप, जो है अपनी जगह पर रोटेट हो जाएगा तो ये हमें उल्टा दिखेगा इस तरीके से, और ये एरो नीचे सीधा ऐसे ही ऐसे दिखेगा। तो ऐसा छह हमें कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में, यानी कि डी हमारा जो है गलत हो गया, क्योंकि डी में ऑप्शन जो सिक्स लिखा है वो सीधा लिखा है, जबकि ये सीधा नहीं होगा, अपनी जगह पर भी रोटेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर बारह हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। आ, ये हमारा एक मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन है और इस वाले आपके जो है शिफ्ट में मैथमेटिकल ऑपरेशन के कम से कम चार से पांच क्वेश्चन जो है पूछे गए थे, हालांकि काफी इजी थे। तो यहाँ पर देखिए सिंबल प्लस का अर्थ है माइनस, माइनस का अर्थ है गुणा, गुणे का अर्थ है डिवाइड, डिवाइड का अर्थ है प्लस। तो हमें सीधे सिंबल जो है चेंज करना है यहाँ पर। तो डिवाइड का अर्थ क्या हो गया यहाँ पर, प्लस, तो यहाँ प्लस लगा देंगे। मल्टीप्लाई का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई का अर्थ है डिवाइड, तो ये डिवाइड हो जाएगा। माइनस का अर्थ है मल्टीप्लाई और प्लस का अर्थ है माइनस, ठीक है। अब हम इसे बोर्ड मास के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम डिवाइड करेंगे तो ये आठ बार में जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, ठीक है, तो ये आठ हो गया प्लस एक सौ सैंतीस, ठीक है। आगे इधर मल्टीप्लाई, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा छः माइनस इकतीस, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब देखिए आठ, अब मल्टीप्लाई प्लस माइनस हम मल्टीप्लाई और डिवाइड एक साथ कर सकते हैं और प्लस माइनस एक साथ कर सकते हैं। तो आठ और छः कितना हो जाएगा, आठ छंग अड़तालीस। अब अड़तालीस देखिए हम एक सौ सैंतीस में जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ सैंतीस प्लस अड़तालीस और इसमें से माइनस करना है थर्टी वन। तो देखिए आठ सात पंद्रह, पंद्रह में से एक माइनस करेंगे तो यहाँ पर बचेगा हमारा चौदह, यानी कि चार, एक कैरी हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, चार चार आठ हो जाएगा, आठ में से तीन जाएगा हमारा बचेगा पाँच, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा चार और एक, सॉरी हाँ ये हो जाएगा एक, यहाँ पर आ जाएगा एक, यानी कि एक सौ चौवन जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका आपका राइट होगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन काफी इजी था, सीधे हमें सिंबल जो है चेंज करने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक डिक्शनरी का क्वेश्चन, ठीक है। अब डिक्शनरी के क्रम में हमें जो है इन वर्ड्स को लगाना है। तो हमने बताया था कि ये हम क्वेश्चन हमेशा जो है ऑप्शन से सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन में हमारा पहले तीन नंबर वाला है और दो ऑप्शन में चार नंबर। तो यहाँ पर हम देखेंगे तीन और चार में पहले कौन आएगा। तो देखिए तीन चार में कॉमन हमें क्या क्या मिल रहा है जरा पहले ये देखते हैं। तो कॉमन हमें देखिए L O L O common दिख रहा है, इसमें तीसरा लेटर एन है यानी चौदह नंबर और इसमें जी है सात नंबर। तो अब देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में पहले चौदह आता है या सात आता है, तो पहले आता है सात नंबर, इसका मतलब चार नंबर हमारा पहले आएगा। तो यहाँ से तीन नंबर ऑप्शन हट गया, ठीक है। अब देखिए दूसरा दो और तीन नंबर ऑप्शन बचा है, इसमें दूसरा लेटर तीन नंबर वाला है और तीसरे में दो। तो अब हम देखेंगे तीन और दो में हमारा पहले क्या आएगा। तो देखते तीन और दो में कॉमन हमें क्या दिख रहा है। तो तीन और दो में देखिए कॉमन एल ओ, हाँ L O L O common दिख रहा है, इसमें आई है नौ नंबर, इसमें एन है चौदह नंबर। तो यहाँ पर भी देखिए आई पहले आएगा अंग्रेजी वर्णमाला में यानी दो नंबर, तो चार के बाद दो नंबर वाला आएगा यानी ऑप्शन नंबर तीन यहाँ से राइट हो गया, दो गलत हो गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी हम ऑप्शन से ही हमेशा सॉल्व करते हैं, ऑप्शन से ये क्वेश्चन बहुत ही जल्दी जो है सॉल्व हो जाता है, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। ये भी एक हमारा लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। तो सीधे हम देखते हैं कि लेटर में प्लस माइनस कितना हो रहा है। पहला पहला लेटर कंपेयर करते हैं, एक एक से छह बना, छह से ग्यारह बना, ग्यारह से सोलह बना। तो सभी में देखिए प्लस पांच हो रहा है, एक से छह प्लस पांच, छह से ग्यारह प्लस पांच और ग्यारह से सोलह प्लस पांच। तो सोलह में प्लस पांच करेंगे तो इक्कीस आएगा, यानी पहला लेटर हमारा यू आएगा। और यू से देखिए हमारे दो ऑप्शन है, पहला और चौथा। अब जल्दी आंसर देना है तो हम सीधे लास्ट वाला लेटर चेक कर लेते हैं, ओ और क्यू है इसमें। तो ये सात हो गया, ये नौ नंबर है, ये ग्यारह नंबर है, ये तेरह नंबर, यानी ये बढ़ रहा है कितना, दो दो, तो तेरह और दो आगे कितना हो जाएगा पंद्रह, यानी कि लास्ट लेटर हमारा आएगा ओ। तो यू ओ हमारा किस ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में, ठीक है। तो ये हमारा पंद्रह का जो है पहला ऑप्शन जो है वो राइट हो गया। तो इसको भी हम अल्फाबेट जो है प्लेस वैल्यू लिख के जल्दी जो है सॉल्व कर ले सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा एक जो है वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, विद्युत उपकरण, रेफ्रिजरेटर और फ्रीजर, इसमें से हमें बताना है कि कौन सा जो है डायग्राम हमारा वो सही बनेगा।
ठीक है, देखिए विद्युत उपकरण, अगर बात करें रेफ्रिजरेटर की तो रेफ्रिजरेटर क्या है, एक विद्युत उपकरण है, है ना। तो रेफ्रिजरेटर किसके अंदर आ जाएगा, आपका विद्युत उपकरण के अंदर आ जाएगा। और फ्रीजर, फ्रीजर भी देखिए आपका क्या होता है, फ्रीजर भी आपका जो है, फ्रीजर भी आपका एक विद्युत उपकरण ही है, है ना, विद्युत उपकरण। अब यहाँ पर देखिए फ्रीजर, देखिए यहाँ पर अगर ऑप्शन देखें तो अब फ्रीजर और रेफ्रिजरेटर इसमें कुछ का रिलेशन हो जाएगा, कुछ रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर होता है, कुछ में नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही आंसर जो है देंगे। ठीक है, हालांकि इसका ऐसे बना सकते थे आप कि फ्रीजर जो है किसके अंदर, रेफ्रिजरेटर के अंदर आ जाएगा और रेफ्रिजरेटर क्या है, विद्युत उपकरण के अंदर आ जाएगा। ठीक है, इसको ऐसे बन सकता था, लेकिन ये ऑप्शन हमारे पास नहीं है, तो इसका जो परफेक्ट डायग्राम है वो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका वो राइट होगा। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सोलह। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये आपका एक नंबर जो है सेट पैटर्न का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या लॉजिक है। देखिए सात पाँच बयालीस, इनमें क्या जो है पैटर्न बन सकता है, क्या लॉजिक होगा। तो यहाँ पर डायरेक्ट हमें मल्टीप्लाई का लग रहा है, सात पच्चे पैंतीस और सात की गुणा अगर छह से कर देंगे सात छंग बयालीस। ठीक है, क्या इसमें भी यही लॉजिक चल रहा है, चार की गुणा पांच से करेंगे बीस और चार की गुणा छह से करेंगे चौबीस, यानी गुणे पांच गुणे छह हो रहा है पहले नंबर में। तो आठ, अब देखिए आठ सत्ती छप्पन होता है, तो यहाँ पर ये ऑप्शन तो होगा नहीं, छह छाक छत्तीस ये भी गलत हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस, नौ छाक चौवन, ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर गुणे पांच गुणे छह ही किया गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, और ये जो है हमारा एक डायरेक्शन का क्वेश्चन, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या हमसे कहा गया है। कहा गया एक व्यक्ति बिंदु जेड से चलना शुरू करता है और दक्षिण की ओर सात किलोमीटर जाता है। तो बिंदु जेड से चल रहा है तो मान लीजिए यहाँ पर है ये बिंदु जेड, अब यहाँ कितना कहाँ जाएगा, दक्षिण की तरफ सात किलोमीटर। दक्षिण कहाँ होता है, नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ हमने इसको चला दिया ये सात किलोमीटर। ठीक है, कहा गया वहां से वह दाईं ओर मुड़ता है और पांच किलोमीटर चलता है। देखिए जब व्यक्ति दाईं ओर मुड़ता है तो वो घड़ी की दिशा में मुड़ता है, हमेशा ध्यान रखिएगा दायां होता है घड़ी की दिशा, बायां घड़ी की विपरीत दिशा, और सिर्फ दायां कहेगा तो हम हमें जो है नब्बे डिग्री ही मोड़ना है उसको। तो ये इसका क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो जाएगी, ये चलता है कितना, पांच किलोमीटर। आगे कहा गया है दाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, मतलब यहां से फिर वो दाएं मुड़ेगा और तीन किलोमीटर जाएगा, तो क्लॉकवाइज ये अब जाएगा ऊपर की तरफ और कितना जाएगा, तीन किलोमीटर। तो ये हमने चला दिया इसको तीन किलोमीटर। फिर कहा गया फिर दाएं मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है, अब फिर से दाएं मुड़ेगा तो फिर से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो फिर हमने इसको मोड़ दिया और ये कितना मोड़ दिया, एक किलोमीटर। काफी छोटा जो है फिगर बन गया, चलिए कोई बात नहीं। अब यहां से देखिए कहा गया वह बाएं मुड़ता है और बिंदु एक्स तक पहुंचने के लिए चार किलोमीटर चलता है।
बाएं मुड़ेगा यानी कि ये ऊपर की तरफ जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, और कितना चल रहा है चार। तो देखिए जब हम इसको चार चलाएंगे तो नीचे से ये कितना चला था तीन, और इसको चार चलाएंगे यानी टोटल ये चलेगा सात। जब सात चलेगा तो ये इसी बिंदु के सामने आकर जो है मिल जाएगा जिस बिंदु से इसने चलना शुरू किया था। तो ये दूरी ये कितनी चला चार किलोमीटर, और यहाँ पर पहुंच गया बिंदु एक्स पर। तो हमसे पूछा है बिंदु जेड तक पहुंचने के लिए अब उसने कितनी दूर और किस दिशा में जाना होगा। देखिए अभी ये बिंदु ए कितना इसको चलाना होगा, तो ये दूरी हमें निकालना है। अब नीचे की दूरी देखिए ये टोटल कितनी थी पांच, ये टोटल दूरी थी पांच, और ऊपर ये हमने इसको कितना चला दिया, यहाँ पर देखिए हमने चलाया था इसको एक, यानी कि अगर हम इसको चार किलोमीटर जो है किधर चलाएं पूर्व की तरफ, तो हम इसको जेड तक पहुंचा सकते हैं, यानी चार किलोमीटर ईस्ट जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर अठारह। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। ठीक है, और ये हमारा एक फिगर सीरीज का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर भी देखिए इसको भी हम हमेशा ऑप्शन से ही करते हैं। देखिए पहले ऑप्शन में ये हमें कलर्ड दिख रहा है, यहाँ पर ब्लैंक है, फिर कलर्ड है, तो इसका मतलब अब जो फिगर आएगी उसमें हमें ब्लैंक दिखेगा। तो कलर्ड वाली फिगर तो हो ही नहीं सकती, तो ये दो ऑप्शन हट गए। अब यहाँ पर देखते हैं ये जो सर्किल है किस तरीके से बना है। देखिए पहले में सर्किल यहाँ पर थे दोनों, दूसरे में ये ऊपर पहुंच गए, यानी ये 90 डिग्री रोटेट हो गए ऊपर की तरफ, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज। फिर ये जो है सर्किल यहाँ पर आ गए। अब ये सर्किल कहाँ जाएंगे, नीचे की तरफ आ जाएंगे यहाँ पर। तो ऐसा सर्किल कहाँ दिख रहा है हमें, ऑप्शन नंबर एक में। ठीक है, तो यहाँ से ऑप्शन नंबर एक जो है आपका राइट हो जाएगा। ये हो गया क्वेश्चन नंबर उन्नीस। अगला है क्वेश्चन नंबर बीस, ये भी आपका एक डाइस का क्वेश्चन है। एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और यहाँ भी हमसे बताया गया है एक का विपरीत पूछा गया है। अब यहाँ भी देखिए आपको टू कॉमन जो है दिख रहे होंगे पांच चार पांच चार, तो यहाँ पर टू कॉमन ट्रिक लगाएंगे तो पांच चार पांच चार कॉमन हो जाएगा। जो नंबर एक दूसरे में बच गए वही एक दूसरे के विपरीत, यानी एक का विपरीत क्या हो जाएगा यहाँ से छह, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट है। तो ये कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें हमें पेन पेपर की भी जरूरत नहीं है यहाँ पर। ठीक है, अब देखिए ये भी क्वेश्चन हमारा जो है सिलो का क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष का। तो यहाँ पर भी हम अब हम सीधे इसको 150 से सॉल्व करेंगे क्योंकि 150 में हमें कुछ जो है करना नहीं होता। देखिए सभी पौधे क्या है, सब्जियां, यानी सभी पौधे सभी की वैल्यू 100, सब्जियां कितनी है 50, क्योंकि पॉजिटिव है। अभी तो देखिए हम आपको समझा रहे हैं इसलिए लिख रहे हैं, अगर जब आप पूरी तरह अच्छे से इसको पढ़ लेंगे तो आपको कुछ भी लिखना नहीं पड़ेगा। कुछ पौधे कुछ की वैल्यू 50 और ये भी पॉजिटिव है तो जहरीले भी यहाँ पर 50 हो जाएंगे। कुछ पौधे क्या है भैया, जहरीले हैं, है ना। अब यहाँ से देखिए निष्कर्ष पहला कह रहा है सभी सब्जियां जहरीली हैं। बाप रे बाप, सभी सब्जियां जहरीली हैं। देखिए यहाँ पर तब तो सब्जी खाना जो है छोड़ना पड़ेगा हमें। अब देखिए यहाँ पर सभी सब्जियां, सब्जियां कहाँ है हमारा पहले वाले में और जहरीले कहाँ है दूसरे वाले में। तो अब दोनों को जोड़ना पड़ेगा। जोड़ने की कंडीशन क्या है, दोनों में कॉमन होना चाहिए एक और किसी एक की वैल्यू 100 होनी चाहिए। देखिए पौधा पौधा कॉमन है दोनों में, और ऊपर वाला जो पौधा है उसकी वैल्यू सौ है, यानी ये डायरेक्ट जुड़ जाएंगे। तो यहां से निकलेगा कुछ सब्जियां जहरीली हैं, कुछ जहरीली सब्जियां हैं। हम कभी भी सभी सब्जियां नहीं बोल सकते क्योंकि सब्जियों को हम सौ नहीं बना सकते, ठीक है। दूसरा कह रहा है कुछ सब्जियां पादप हैं। अच्छा, पादप का मतलब यहां से पौधे ही हो जाएगा, ठीक है। आ, तो इसको पौधे यहां पर कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ, कुछ सब्जियां पौधे हैं। अब देखिए कुछ सब्जियां पौधे, सब्जियां पौधे हमें एक साथ पहले वाले में मिल रहा है, इसका मतलब हम दूसरा डायरेक्ट बोल सकते हैं कुछ सब्जियां पौधे हैं, क्योंकि दोनों की वैल्यू कितनी है पचास। तो यहाँ भी दूसरा ऑप्शन जो है सही है, ओनली सेकंड फॉलोज, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका आपका राइट है, ठीक है। अब वेन डायग्राम से जो लोग करते हैं वो अपना वेन डायग्राम से करके देख लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा ये भी एक लेटर कोडिंग का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर लिखा गया फ्लोरा, तो इसकी डायरेक्ट हम सीधे प्लेस वैल्यू लिखते हैं। देखिए छह, बारह, पंद्रह, अठारह और एक, ठीक है। अब इसको लिखा गया है W यानी तेईस, Q सत्रह, O पंद्रह, L बारह और C तीन, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं, चेक करते हैं क्या जो है लॉजिक चल रहा है। यहाँ पर कोई सीधा सीधा लॉजिक हो सकता है क्या? देखिए छह से अगर हमें तेईस बनाना है तो यहाँ पर हमें कितना प्लस या माइनस करना पड़ेगा, तो यहाँ प्लस अगर करें हम तो सत्रह करना पड़ेगा, और माइनस अगर करते हैं तो यहाँ पर हम छह को क्या बोल सकते हैं, छब्बीस छह बत्तीस, यानी बत्तीस से तेईस बनाना है तो हमें यहाँ पर माइनस नौ करना पड़ेगा। अच्छा, बारह से सत्रह माइनस का पांच करना पड़ेगा, फिर पंद्रह से पंद्रह, तो यहाँ पर तो कुछ भी नहीं माइनस हुआ, तो क्या ये लॉजिक हो सकता है? नहीं। चलो अगला देखते हैं, रिवर्स में उल्टा देखते हैं लॉजिक कोई। देखिए छह से अगर तीन बनाना है तो माइनस का तीन करना पड़ेगा। अब बारह से बारह यानी यहाँ पर तो कुछ भी प्लस माइनस नहीं हुआ, फिर पंद्रह से पंद्रह यहाँ भी कुछ प्लस माइनस नहीं हुआ, और अठारह से सत्रह माइनस का एक, और तेईस, एक से तेईस बनाना है तो माइनस का हमें चार करना पड़ेगा। तो ये क्या लॉजिक, कोई लॉजिकल सीक्वेंस है? तो ये भी कोई लॉजिकल सीक्वेंस नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं भाई, दूसरा कोई लॉजिक लगाते हैं, और क्या लॉजिक हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर हम इसको जो है पहले अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लगाएं, तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लगाते हैं तो पहले एक आएगा, फिर बारह, फिर छः आएगा, ठीक है, छः से फिर बारह आएगा, बारह से पंद्रह और फिर अठारह। तो अगर वर्णमाला के क्रम में लगा ले, अब देखते हैं क्या कोई लॉजिक यहाँ पर बन पाएगा। देखिए यहाँ पर अगर हम जो है रिवर्स ऑर्डर में चेक करें तो रिवर्स ऑर्डर में अगर हमें एक से तीन बनाना है तो प्लस का दो करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, छः से अगर हमें बारह बनाना है तो प्लस का छः करना पड़ेगा, बारह से पंद्रह बनाना है प्लस का तीन करना पड़ेगा, पंद्रह से सत्रह बनाना है प्लस का दो करना पड़ेगा, और अठारह से तेईस प्लस का पाँच करना पड़ेगा। तो ये भी यहाँ पर कोई लॉजिकल सीक्वेंस जो है हमें नजर नहीं आ रहा है। और कोई लॉजिक हो सकता है, देखिए यहाँ पर क्या, कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन तो नहीं है कहीं ना। आ, दो, दोनों में देखते हैं कुछ कॉमन मिल रहा है क्या, तो दोनों में यहाँ पर हमें ओ कॉमन मिला सिर्फ, और इसका ओ का क्या लिखा गया है, ओ ही लिखा गया है, इसका ओ तो ओ का तो ओ लिखा नहीं गया है। और देखिए लॉजिक यहाँ पर क्या हो सकता है, हम्म, ये है एल बारह, एल का अपोजिट क्या होता है, एल का अपोजिट होता है ओ। हाँ देखिए यहाँ पर अगर हम एफ है, एफ का अपोजिट क्या होता है यू, यू की प्लेस वैल्यू होती है इक्कीस। अब इक्कीस से तेईस बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं प्लस दो करके। यहाँ पर है बारह एल और एल का अपोजिट होता है ओ, और ओ की प्लेस वैल्यू होती है पंद्रह, पंद्रह में प्लस टू कर देंगे तो सत्रह हो जाएगा। इसी तरह पंद्रह होता है ओ और ओ का अपोजिट क्या हो जाएगा एल, ठीक है एल, तो एल से यानी बारह से हमें अगर पंद्रह बनाना है तो यहाँ पर हमें प्लस का तीन करना पड़ेगा। अठारह यानी आर, और आर से हमें देखिए आर का अपोजिट आई होता है, आई का प्लेस वैल्यू नौ, नौ से बारह बनाना है तो प्लस का तीन करना पड़ेगा। अब एक से तीन, देखिए ये हमारा एक, एक का अपोजिट क्या होता है छब्बीस जेड, और छब्बीस से अगर हमें तीन बनाना है तो यानी यहाँ पर हमें माइनस कितना करना पड़ेगा आ, या प्लस करना कितना करना पड़ेगा, तीन ही प्लस करना पड़ेगा, है ना। तो क्या लास्ट के तीन जो है प्लस तीन हो रहे हैं, शुरुआत के प्लस दो, ये हम चेक करेंगे मनी में, ठीक है, एम ओ एन ई वाई। तो यहाँ पहले हमने किया क्या है ये आप समझ लीजिए। यहाँ पर इन्होंने पहले अपोजिट किया, फिर अपोजिट करके प्लस टू कर दिया है, ठीक है। तो एम का देखिए अपोजिट होता है एन, एन यानी कि चौदह, और एन में हम प्लस टू करेंगे सोलह तो पी आ जाएगा, ठीक है, पी ही लिखा गया। एन का अपोजिट एम होता है, एम का, एम की प्लेस वैल्यू तेरह, तेरह में प्लस दो करेंगे, सॉरी ओ था, ओ का अपोजिट एल हो जाएगा, एल बारह होता है और बारह में हम दो जोड़ेंगे तो चौदह एन आ जाएगा। तो लॉजिक तो चल रहा है, बन रहा है। फिर देखिए एन, एन का अपोजिट होता है एम, एम का प्लेस वैल्यू तेरह, अब तेरह से लिखा गया है यहाँ पर पी यानी इसमें प्लस तीन किया गया है। सही है लॉजिक, पहले जो है दो प्लस टू हो रहे हैं अपोजिट करके और लास्ट के तीन प्लस थ्री हो रहे हैं। तो यहाँ पर हमें गोइंग में बताना है, देखिए जी का अपोजिट क्या हो जाएगा, जी का अपोजिट टी बीस, लेकिन यहाँ पर हमें प्लस टू करना पड़ेगा, बीस और प्लस दो बाईस, यानी आ जाएगा पहला लेटर वी। तो यहाँ से हमारा दूसरा ऑप्शन हट गया, चौथा हट गया। अब यहाँ पर दूसरा हम चेक कर लेते हैं, देखिए ओ का अपोजिट क्या हो जाएगा, ओ का अपोजिट हो जाएगा एल बारह और इसमें भी हम करेंगे प्लस टू, तो ये चौदह हो जाएगा यानी कि एन, तो वी एन हमारा पहले वाले ऑप्शन में दिख रहा है। तो ये लॉजिक जो है अच्छा था, क्या किया गया है अपोजिट करके दो जो है पहले प्लस टू हो रहे हैं और आखिरी के तीन प्लस थ्री हो रहे हैं, ठीक है। तो ये जो लॉजिक यहाँ पर चल रहा था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। ये भी आपका एक डिक्शनरी का क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर भी क्वेश्चन को जो है वर्ड्स को शब्दकोश के क्रम में लगाना है।
तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, हम सीधे ऑप्शन का सहारा लेंगे, ठीक है। अच्छा, ऑप्शन यहाँ पर हम कौन सा चेक करें जल्दी से आंसर देने के लिए, तीसरा वाला चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ दो है, फिर छह है, फिर पांच, पांच, दो छः पांच। तो सबसे पहले हम पहले दूसरे में देखते हैं दो और छः, क्योंकि देखिए तीन और एक सभी में हमारा शुरुआत में है तो इसको हम देखेंगे नहीं। अब देखिए दो और छह में पहले कौन आएगा, पहले देखते हैं दो छह में कॉमन क्या है, D E S D E S जो है हमारा कॉमन है, इसमें पी सोलह है, इसमें टी बीस है। तो पहले हमारा छह नंबर आएगा सोलह वाला, यानी कि दो नंबर वाला ऑप्शन हट गया हमारा, छह नंबर बच गया। अब हम देखते हैं कि छह और पांच में हमारा पहले क्या आएगा। तो देखिए छह और पांच में पहले क्या आएगा, कॉमन क्या क्या है, D E S D E S, यहाँ भी कॉमन है, इसमें पंद्रह है ओ, इसमें सोलह है, तो सबसे पहले पंद्रह वाला आएगा, यानी पांच नंबर वाला आएगा, तो यहाँ से छह नंबर वाला भी हट गया। अब यहाँ पर देखिए पांच पांच समान है, छह छह समान है, दो और चार, लास्ट से दूसरा वाला हम चेक करेंगे। अब दो और चार में देखिए पहले कौन आएगा, दो और चार, कॉमन क्या है, क्या है, D E S T, D E S T, इसमें आर है अठारह और इसमें आई है नौ, तो सबसे पहले दो नंबर वाला आएगा, यानी चार से पहले दो नंबर आएगा, और दो नंबर किसमें, ऑप्शन नंबर तीन में, ठीक है। तो इसका तीसरा जो है हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। तो ये भी हमारा एक फिगर सीरीज का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर भी देखिए हमारे सामने कुछ फिगर दी गई। अब देखते हैं ये फिगर रोटेट कैसे हो रही है। तो देखिए ये जो फिगर है हमारा हेक्सागन है, ये एक षटभुज है। इस फिगर को पहले रोटेट किया 90 डिग्री एंटी सॉरी क्लॉकवाइज, तो ये जो ये जो लाइन दिख रही है हमें, ये लाइन ऐसे दिखने लगी यहाँ पर। फिर इसको देखिए 90 डिग्री जो है रोटेट कर दिया गया क्लॉकवाइज, तो ये लाइन हमें यहाँ पर दिखने लगी। अब जब इसको रोटेट करेंगे 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो ये हमारी लाइन जो है यहाँ पर दिखेगी इस तरीके से। तो अब देखिए ऐसी लाइन हमें किस में ऑप्शन में दिख रही है, ऑप्शन नंबर तीन में दिख रही है, बाकी यहाँ पर गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 24 ये भी हमारा काफी आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 25, अब यहाँ पर देखिए इस वाली शिफ्ट में डाइस से कल चार क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। इसमें देखिए कहा गया एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाई गई हैं और चार के विपरीत फलक पर बताना है हमें कौन सा नंबर आएगा। तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि अगर टू कॉमन ट्रिक लग रही है तो वो हम जल्दी ढूंढेंगे। देखिए पहले में हमारा चार है नहीं, दूसरे में चार है लेकिन छः तीन है, क्या हमें छः तीन का ही नजर आ रहा है? नहीं, तो इसको हम चेक नहीं करेंगे। देखिए लास्ट वाले में चार है और इसके साथ कौन से नंबर है, पाँच एक। तो देखिए क्या कहीं पाँच और एक हमें एक साथ दिख रहा है। देखिए पाँच एक हमें पहले वाले में दिख रहा है, यानी यहाँ पर पहले और तीसरे में हम टू कॉमन ट्रिक लगा देंगे तो पाँच एक पाँच एक कॉमन हो जाएगा। तो लास्ट वाले में चार बचा और पहले वाले में दो, यानी चार का विपरीत क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी या दो यहाँ पर राइट है, ठीक है। चार का विपरीत क्या हो जाएगा, दो, ठीक है।
तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर 25। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। आ, ये भी हमारा एक सेट पैटर्न का क्वेश्चन है, नंबर एनालॉजी भी कह सकते हैं आप इसको। देखिए दो सौ चौंसठ से बनना है चार सौ बासठ और एक सौ बत्तीस से तीन सौ तीस। देखिए नंबर बढ़, बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा, तो बढ़ेगा कब, या तो मल्टीप्लाई करने पर या फिर जो है इसका प्लस करते हैं कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखिए दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या इसके आसपास पहुंच जाएंगे, दो चक्कू आठ, दो छंग बारह, दो दुना चार, ठीक है, चार सौ अट्ठाईस बन रहा है। अब अगर हमें चार सौ बासठ बनाना है तो इसमें एक्स्ट्रा हमें कितना जोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ पर हमें जोड़ना पड़ेगा आपको चौंतीस, चौंतीस जो है ज़्यादा हमें और जोड़ना पड़ेगा, तब हम चार सौ बासठ बना सकते हैं। देखते हैं क्या ये लॉजिक यहाँ चल रहा है। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ चौंसठ। अब दो सौ चौंसठ अगर हमें तीन सौ तीस बनाना है तो देखिए यहाँ पर तो हमें ज़्यादा जोड़ना पड़ेगा, तो ये लॉजिक तो हमारा काम नहीं कर रहा है। अच्छा दूसरा देखते हैं, कोई आ, अंतर का डिफरेंस का लॉजिक तो नहीं है। अगर इनका दोनों का अंतर निकालें तो यहाँ पर बारह में से चार जाएगा आठ बचेगा, पंद्रह में से छः जाएगा नौ बचेगा, अट्ठानवे का अंतर, सॉरी एक सौ अट्ठानवे का अंतर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं कितने का अंतर है, आ, दस में से दो जाएगा आठ बचेगा, ठीक है, दो, बारह में से दो जाएगा नौ बचेगा, और यहाँ दो में से हाँ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे का दोनों में डिफरेंस आ रहा है। तो देख लेते हैं ऐसा डिफरेंस किस में है हमारा, तीन सौ चालीस। देखिए तीन सौ चालीस दस में से एक जाएगा तो नौ बचेगा, ये हमारा नहीं बनेगा। आ, यहाँ आठ में से आठ जाएगा जीरो बचेगा, तो ये भी नहीं हमारा बनेगा। चौदह में से छः जाएगा आठ, ये हो सकता है चौदह में से छः जाएगा आठ, और यहाँ पर सत्रह, सत्रह में से आठ जाएगा नौ, और पाँच से तीन है एक, सॉरी चार में से तीन गया एक, हाँ नहीं, ऑप्शन नंबर तीन जो है हमारा यहाँ पर वो राइट है। तो दोनों में डिफरेंस जो था वो इक्वल था एक सौ अट्ठानबे का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ये भी हमारा एक मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है कि क्या आएगा जो हमारी समीकरण जो है वो सही हो जाए। तो यहाँ पर तो सबसे पहले हम सिंबल जो है उनका, सॉरी क्वेश्चन मार्क का सिंबल तो वो तो बताया ही गया है। एक मिनट, ए का अर्थ है प्लस, बी का अर्थ है मल्टीप्लाई, सी का माइनस। हाँ क्वेश्चन मार्क की जगह हमें बताना है क्या आएगा, ठीक है, क्या रखा जाए। तो सबसे पहले सिंबल यहाँ पर रख लेते हैं डी। तो डी का अर्थ देखिए क्या है, डिवाइड, ये हो गया डिवाइड। फिर इक्वल लगा है, बी का अर्थ क्या है यहाँ पर मल्टीप्लाई, फिर डी का अर्थ यहाँ पर क्या है डिवाइड। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो सबसे पहले हम इसको भाग करेंगे बत्तीस को आठ से, तो चार बार में जाएगा। अच्छा चार की गुणा चार से करेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, यानी यहाँ पर दोनों तरफ की वैल्यू सोलह ही बननी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बी का अर्थ क्या था, बी का अर्थ था मल्टीप्लाई। तो दो में हम किस नंबर से गुणा करें कि सोलह ही बने हमारा, तो दो में अगर हम आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तभी सोलह बनेगा, और आठ वैल्यू कब आएगी, जब यहाँ पर हम सोलह रखेंगे तो दो को जब सोलह को दो से भाग करेंगे तब जो है यहाँ पर आठ आएगा। तो यहाँ पर जो है सोलह नंबर जो है हमारा राइट होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है।
दोनों तरफ की वैल्यू जो हमें इक्वल ही बनानी है। अगला क्वेश्चन भी हमारा एक मैथमेटिकल ऑपरेशन का है। तो यहाँ देखिए माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का अर्थ है डिवाइड, तो यहाँ डिवाइड लग जाएगा। प्लस का अर्थ है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई गुणे का अर्थ क्या है माइनस, और डिवाइड का अर्थ है प्लस। ठीक है, सबसे पहले डिवाइड करेंगे तो जीरो जीरो कट गया, ये सीधे पच्चीस बचेगा। फिर पच्चीस की गुणा हम दस से करेंगे तो ढाई सौ बचेगा। ठीक है, ढाई सौ माइनस पाँच प्लस दो, ये हमारा बच रहा है। देखिए पच्चीस और दो सत्ताईस, सत्ताईस में से पांच माइनस करेंगे, एक मिनट कुछ गड़बड़ हुआ है, यहाँ पर हमने पहले डिवाइड किया, ठीक है, पच्चीस पच्चीस गुणा दस से, अच्छा ये ढाई सौ था, हाँ ढाई सौ माइनस पाँच प्लस दो, तो ढाई सौ में प्लस दो करेंगे तो दो सौ बावन, और दो सौ बावन में पाँच जो है हम माइनस करेंगे तो दो सौ सैंतालीस हमारा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, और ये भी हमारा एक क्लासिफिकेशन ऑफ लेटर का क्वेश्चन है, यानी विषम छांटना है। तो यहाँ पर भी देखते हैं, सीधे हम प्लेस वैल्यू लिखेंगे। अच्छा ये क्वेश्चन तो हमें लग रहा है वही वाला क्वेश्चन नहीं, अलग है। तो इसके देखिए प्लेस वैल्यू अगर लिखें तो तेईस, पच्चीस, अठारह, उन्नीस। ठीक है, देखिए तेईस से पच्चीस हुआ प्लस का दो, पच्चीस से अठारह यहाँ पर हुआ है माइनस का सात, अठारह से उन्नीस प्लस का एक, फिर नीचे लिखा गया सोलह, उन्नीस, दस, ग्यारह। ठीक है, सोलह से उन्नीस माइनस का तीन, उन्नीस से दस माइनस का नौ, दस से ग्यारह प्लस का वन। तो अगला क्या है सोलह अठारह, सोलह अठारह ग्यारह बारह। ठीक है, सोलह से अठारह प्लस का दो, अठारह से ग्यारह माइनस का सात, और ग्यारह से बारह माइनस का प्लस का एक। तो यहाँ पर देखिए पहला और तीसरा लॉजिक जो है एक जैसा है, दूसरे वाले में अलग लॉजिक चल रहा है क्योंकि यहाँ पर माइनस तीन हुआ है शुरुआत में। ठीक है, चौथा भी इसी तरीके से होगा, छः दो आठ है ना, प्लस टू हुआ है, तो हमें यहाँ पर चौथा चेक करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, दूसरा यहाँ पर आपका ऑप्शन अलग है, राइट है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, और ये भी हमारा एक मैथमेटिकल ऑपरेशन का ही क्वेश्चन है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि यहाँ पर जो है ब्रैकेट लगे हुई है। अब ब्रैकेट में आपने जो है बोडमास रूल जो है जरूर पढ़ा होगा। तो बी का अर्थ क्या होता है, ब्रैकेट या फिर बार। ठीक है, ब्रैकेट या बार। तो ब्रैकेट वाली वैल्यू हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर तो सबसे पहले हमारा काम है सिंबल को चेंज करना। देखिए मल्टीप्लाई का अर्थ है माइनस, तो यहाँ पर लग जाएगा माइनस। माइनस का अर्थ क्या है यहाँ पर प्लस, तो माइनस का अर्थ हो जाएगा प्लस। डिवाइड का अर्थ क्या है मल्टीप्लाई, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, और प्लस का अर्थ है यहाँ पर डिवाइड, तो ये डिवाइड हो जाएगा। माइनस का अर्थ है प्लस, हाँ माइनस का अर्थ है प्लस, तो ये प्लस हो जाएगा, और डिवाइड का अर्थ है मल्टीप्लाई, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर वाली जो वैल्यू है वो हम पहले सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर जो है हम ये वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे शुरुआत से ही। सबसे पहले छोटे ब्रैकेट वाले अंदर वाली वैल्यू सॉल्व कर लेंगे। देखिए सोलह माइनस चौदह माइनस छः हमारा बचेगा आठ, ठीक है। छोटा वाला ब्रैकेट सॉल्व हो गया, मझला ब्रैकेट बचा है, ठीक है, बाहर बड़ा ब्रैकेट माइनस। अब देखिए ये भी हम छोटा वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, चार की गुणा तीन से करेंगे बारह, तो ये हो जाएगा बारह, ठीक है। अब यहाँ पर मझला ब्रैकेट जो है वो क्लोज हो गया और यहाँ पर लगा है डिवाइड, ठीक है, क्योंकि प्लस की जगह डिवाइड हो गया। अब इस छोटे वाले ब्रैकेट को हम अगर सॉल्व करें तो छः प्लस चार दस हो जाएगा, तो यहाँ पर हो गया दस, ठीक है, ये बड़ा वाला ब्रैकेट लग गया। अब ये मझला वाला ब्रैकेट जो है इसको हम सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर आठ और बारह माइनस का चार बचेगा, ठीक है, माइनस का चार, और इधर लगा है डिवाइड दस, डिवाइड दस। अच्छा लास्ट में मल्टीप्लाई भी था थ्री, एक मिनट कुछ गड़बड़ हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर जो है ब्रैकेट के बाहर क्या था, गुणे तीन, ठीक है, ये था। हाँ अब हम सॉल्व करते हैं किसको, यहाँ पर हमने किया था चौदह छः आठ और माइनस चार तिया बारह, ठीक है, माइनस का बारह हो गया, तो आठ में से बारह जाएगा तो ये माइनस का चार बचेगा, ठीक है, डिवाइड दस और मल्टीप्लाई थ्री। तो सबसे पहले हम ये वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे क्योंकि ये डिवाइड के अंदर थी। तो यहाँ पर अगर हम इसको डिवाइड करें तो ये आएगा पॉइंट ज़ीरो फोर, है ना, पॉइंट ज़ीरो फोर आएगा। ये तो पूरा पूरा डिवाइड ही नहीं हो रहा है भैया, कुछ गड़बड़ है क्या यहाँ पर? फिर से देखते हैं एक बार, क्या सिंबल सही रखे, कुछ गड़बड़ तो नहीं किया यहाँ पर सिंबल में। मल्टीप्लाई का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई मीन्स माइनस, ठीक है, माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का अर्थ है प्लस, और डिवाइड का अर्थ क्या है, डिवाइड मल्टीप्लाई, प्लस का अर्थ है प्लस का अर्थ है डिवाइड, माइनस का अर्थ है प्लस, माइनस का अर्थ हाँ प्लस, डिवाइड का अर्थ मल्टीप्लाई, ठीक है, ये तो सही था। तो सबसे पहले हमने बड़े छोटे ब्रैकेट वाली वैल्यू सॉल्व की यहाँ पर, तो चौदह माइनस छः ये हो जाएगा आठ। अच्छा यहाँ पर प्लस लगा है, सॉरी यहाँ पर हमने माइनस कर दिया था, चार तिया बारह, ठीक है, ये हमने सॉल्व कर लिया, ये मझले ब्रैकेट वाली वैल्यू आ गई। फिर प्लस छः और चार यहाँ पर हो जाएगा दस, और ये ब्रैकेट हमारा बड़ा वाला बंद हो जाएगा और बाहर है गुणे तीन, ठीक है। अब हम इस ब्रैकेट वाली वैल्यू को सॉल्व करेंगे, बारह आठ हो जाएगा बीस, और यहाँ पर लगा है प्लस दस, तो अब ये बड़े ब्रैकेट वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे और बाहर है गुणा, तो बीस और दस तीस, तीस की गुणा तीन से करेंगे तो ये आ जाएगा नब्बे। यहाँ पर भी कुछ गड़बड़ हो रहा है।
अच्छा यहाँ पर देखिए फिर से हमने गड़बड़ किया, यहाँ पर डिवाइड लगा है, ठीक है, 20 और 10 के बीच में लगा है डिवाइड, तो 20 को 10 से डिवाइड करेंगे दो बार में जाएगा, ठीक है, दो बार में जाएगा ये, तो यहाँ पर आ जाएगा दो गुणे तीन, तो दो गुणे तीन बराबर आएगा हमारा छः, यानी ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट है। देखिए क्वेश्चन आसान था लेकिन जो है काफी कंफ्यूजिंग था क्योंकि यहाँ पर ब्रैकेट वगैरह लगे थे, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, एक सौ पंद्रह, एक सौ तीस, एक सौ बाईस, एक सौ सैंतीस, एक सौ उनतीस, एक सीरीज चल रही है। तो यहाँ पर हम देखते हैं डायरेक्ट क्या स्टेप फॉर्म से इसको देखिए हम बना सकते हैं। देखिए एक बार नंबर बढ़ा 115 से 30, फिर घटा, फिर बढ़ा, फिर घटा, तो जब नंबर घटता बढ़ता है तो यहाँ पर हम जो है मिक्स जो है सीरीज चेक कर लेंगे। देखिए 15 से एक सौ, पंद्रह से 122 तो प्लस का 7 होगा और 122 से 129 यहाँ भी प्लस का 7 होगा। फिर 130 से 137 प्लस का 7 होगा, तो 137 में भी प्लस 7 करेंगे तो ये हो जाएगा 144, है ना, 144, यानी ऑप्शन नंबर एक जो है हमारा राइट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 हमारा एक मिरर इमेज का फिर से क्वेश्चन है, तो यहाँ भी हमारा बाएं दाएं चेंज हो जाएंगे, ठीक है, क्रॉस तो एक जैसा ही रहेगा। अब ये इस जो स्क्वायर है ये हमें इधर दिखेगा और सर्किल हमें यहाँ दिखेगा, तो इसमें तो क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। 33 नंबर क्वेश्चन। 34 नंबर क्वेश्चन, छः दो छियानबे। अब भाई छः दो छियानबे ये भी एक सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन है, तो छः दो छियानबे कैसे बना सकते हैं? देखिए 6 और 2 का यूज करके क्या हम 96 बना सकते हैं? अगर 6 और 2, 6 और 2 को ऐड करें 8 हो जाएगा, 8 की गुणा हम किससे करें, आ, बारह अट्ठी छियानबे होता है ना, तो 8 की गुणा जब हम 12 से करेंगे तो 96 आएगा। क्या यही लॉजिक आगे चलेगा? 6 5 11, लेकिन 11 की गुणा हमें तो 240 नहीं बन पाएगा, तो कोई और लॉजिक यूज करते हैं, ये तो लॉजिक नहीं है। अच्छा दूसरा लॉजिक यूज करें तो 6 की गुणा अगर हम 2 से करा दें तो 12 आ जाएगा, फिर 12 की गुणा हम 8 से कर दें तो 96 आ जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पर 5 की गुणा 6 से कर देंगे तो 30 आ जाएगा, अब 30 की गुणा 8 से कर देंगे तो 240 आ जाएगा, ठीक है। यानी पहले दो नंबर, नंबर की गुणा करके 8 से मल्टीप्लाई कर दिया गया, तो 4 1 पहला ऑप्शन तो हो नहीं सकता, बारह तिया छत्तीस ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता, 1 की गुणा 2 से करेंगे 2 ही आएगा, 2 की गुणा 8 से कर देंगे 16 आएगा, यानी ऑप्शन नंबर 3 जो है हमारा ये राइट है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 34 हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35। आ, ये भी आपका एक जो है सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन है, उन्नीस छः सैंतीस। जिस तरीके से फर्स्ट रो में लॉजिक बन रहा है उसी में सेकंड तरीके से, उसी में तरीके से सेकंड में बनेगा और उसी तरीके से थर्ड में बनेगा। तो क्या लॉजिक हो सकता है यहाँ पर? देखिए यहाँ पर उन्नीस छः का यूज करके सैंतीस बना सकते हैं क्या? 19 और 6 हमारा कितना होता है, अगर जोड़ेंगे तो उन्नीस छः हमारा हो जाएगा 25, और 25 से 37 बनाने के लिए हमें प्लस 12 करना पड़ेगा। आगे देखते हैं 21 और 8 हमारा हो जाएगा 29, 29 में हमें ज़्यादा जोड़ना पड़ेगा 45 बनाने के लिए, तो ये तो लॉजिक हो नहीं सकता।
अच्छा, और कोई लॉजिक हम बना सकते हैं, उन्नीस सैंतीस से उन्नीस अगर घटा दें तो सत्रह में से नौ जाएगा आठ बचेगा, और दो में से आ जाए एक जाएगा तो एक बचेगा अठारह। अब अठारह से देखिए छः बना सकते हैं, तीन से भाग करके बना सकते हैं। यहाँ पर ये लॉजिक चलेगा, पाँच में से एक जाएगा चार और चार में से दो जाएगा दो। अब यहाँ भी हम तीन से भाग करेंगे तो आठ आ जाएगा, यानी ये लॉजिक हमारा सही है। क्या किया गया है, सैंतीस और उन्नीस का अंतर ले लिया गया अठारह, ठीक है, और इसको भाग कर दिया गया तीन से, तो ये नंबर बन रहा है छः। इसी तरह इक्कीस से पैंतालीस जो है डिफरेंस निकाला गया चौबीस, और चौबीस को तीन से भाग कर दिया गया तो आठ। तो अब देखिए यहाँ पर हमें किस नंबर में घटाना पड़ेगा बहत्तर को जी की जो हमारा नंबर आ जा, नंबर आया वो चौदह बन जाए, ठीक है। तो इसका मतलब हम सीधे चौदह की गुणा आठ से करा दें, आ, एक मिनट, चौदह की गुणा आठ से नहीं, या या हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि बहत्तर बहत्तर में हमें किस नंबर से घटाना है, ठीक है, और इस किसी नंबर से यानी तीन से भाग करना है, तब हमारा बनेगा चौदह, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम इसका पक्षांतर कर लें तो बहत्तर चला जाएगा चौदह के पास, x बटे तीन इसको ऐसे लिख सकते हैं बराबर, प्लस का है इधर माइनस का हो जाएगा, तो बहत्तर में से चौदह जाएगा, बारह में से चार जाएगा आठ, छः में से एक जाएगा पाँच, ठीक है। अब इसकी गुणा हम तीन की अट्ठावन में कर दें तो ये हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस, तीन पच्चे पंद्रह और दो सत्रह। एक मिनट, कुछ गड़बड़ हो रहा है, चलिए डायरेक्ट ऑप्शन रख के देख लेते हैं। यहाँ पर अगर हम बहत्तर में से एक सौ चौबीस घटा दें तो एक सौ चौबीस में से बहत्तर घटाएं कितना आएगा, चौदह में से चा, चार में से दो जाएगा दो और बारह में से आ जाएगा पाँच। अब इसको अगर हम तीन से भाग करें क्या चौदह आएगा? नहीं, हाँ आ जाएगा, नहीं नहीं नहीं, नहीं आ जाएगा। अब एक सौ चौंतीस से अगर हम बहत्तर घटाएं, दो बचेगा, सात तेरह में से सात जाएगा छः बचेगा, इसको भाग करेंगे तीन से, ये भी नहीं बनेगा। एक सौ चौदह, एक सौ चौदह में से बहत्तर घटाएंगे तो आपका बहत्तर ही बचेगा। अब बहत्तर को तीन से भाग करेंगे, तीन दूना छः, तीन चक्कू बारह, ये भी नहीं बन रहा है। इसका मतलब एक सौ चौवालीस ही फिर सही होगा। एक सौ चौवालीस में बहत्तर माइनस करेंगे तो दो, चौदह में से सात गया दो, तीन से भाग करना था ना, तीन दूना छः, तीन चक्कू बारह। एक मिनट, यहाँ कुछ ऑप्शन में मिस्टेक है हमें लग रहा है। आप लोग क्या बता रहे हो, कुछ ऑप्शन सही है यहाँ पर गड़बड़ है। एक सौ चौवालीस बहत्तर डिफरेंस ही तो निकाल रहे हैं। एक सौ चौवालीस से करेंगे दो, चौदह में से सात जाएगा सात, भाग कर रहे हैं तीन से, तीन से तीन दूनी छः, तीन चक्कू बारह, चौबीस बन रहा है। हमें लग रहा है गड़बड़ कुछ लिखा है क्या। एक मिनट, दूसरे वाले में क्या बनना था।
यहाँ पर हम ऐसे कर रहे थे, बहत्तर में से किसी नंबर को घटाना है, फिर उसको हमें भाग करना है तीन से, तो बराबर आना चाहिए चौदह, ठीक है। तो इसको अगर हम पक्षांतर कर लें तो बहत्तर इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो बहत्तर में से चौदह अगर हम माइनस करते हैं तो ये हो जाएगा बारह में से चार जाएगा आठ, छः में से एक जाएगा पाँच। अब ये है x बटे तीन बराबर इधर मल्टीप्लाई चला जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, तीन पचे पंद्रह, दो सत्रह। ऑप्शन में यहाँ पर भैया कुछ मिस्टेक है, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ चौहत्तर जो है राइट आंसर आ रहा है। एक सौ चौहत्तर में बहत्तर अगर माइनस करें दो और सत्रह में से सात जाएगा दस, नहीं नहीं ये भी नहीं आ रहा है, क्या गड़बड़ हुआ है यार। तीन चौबीस, इसको चौबीस को भाग किया है तीन से। अच्छा एक मिनट एक मिनट गड़बड़ कर रहे हैं हम भी कुछ। यहाँ पर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, बहत्तर बटे माइनस एक्स बटे तीन बटे तीन बराबर चौदह बराबर चौदह। हाँ अब सही है। चौदह की गुणा तीन से करेंगे बयालीस हो जाएगा, तो बहत्तर माइनस एक्स बराबर बयालीस हो जाएगा, तो एक्स बराबर बहत्तर में से बयालीस घटा देंगे, बहत्तर में से बयालीस तो ये आ जाएगा तीस, तीस आ रहा है यहाँ पर। बासठ, बासठ को तीन से भाग करें, कुछ इसमें गड़बड़ है, नहीं बयालीस आएगा, तीन कम तीन, तीन चौको बारह। यहाँ पर ऑप्शन में मिस्टेक है, ठीक है। ये ऑप्शन यहाँ पर तीस जो है राइट होगा, ठीक है, तीस नंबर जो है वो राइट होगा यहाँ पर, तो कुछ इसमें मिस्टेक थी। तो ये पैंतीस क्वेश्चन जो है हमारे हो गए, ठीक है। चलिए तो आज इतने ही क्वेश्चन रखते हैं, वरना जो है क्लास बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये आपको जो है ये क्लास समझ आई होगी, ठीक है। अगर क्लास पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और कोशिश करें डेली जो है आप आठ बजे रात में जो है यहाँ पर लाइव जुड़ने की, ठीक है। और जितने भी आपके साथी हों उनको जो है क्लास शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर आप इस क्लास नोट्स की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, dev competition classes reasoning hub, इसका लिंक आपको इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप जो है इस क्लास नोट्स की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं आपको कल इसी टाइम आठ बजे।